So, what's up guys, this is Dhruv Girl, the Acoustic Bandia and आज का हमारा जो guitar lesson, it is मेरे यारा, from the movie Suray Vanshi, sung by Rajit Singh So, गाना काफी जादा simple and easy सा है हमारा, कुछ जादा इसमें complications नहीं है, हमारा एक बहुती common pattern है हर देखो, पूरी guitar theory का विच इस C A Minor F G So, उसी pattern को जो हम इस गाने में भी उस करने वाले हैं So, chords तो हलाकि आपको अलड़ी पता लग चुके हैं, बट एक बर फिर भी detail में जरूर बताऊंगा So, हमारा केपो लग जाएगा second fret पे, D major का हमारा scale है अब जो है, पूरा guitar lesson स्टार्ट होने से पहले, बस एक छोड़ी सी announcement की, काफिवर में को जो है requests आती है कि मतलब मेरी क्या accessories यूज हो रही है, क्या guitars, कौन से guitars, किस budget में क्या चीज, कौन समाइक सारी उन accessories के बारे में मैंने नीचे description में जाओगे तो link होगा Amazon store by Dhruv Goyal के नाम से, वहाँ पे आप चेक करोगे So Amazon की आप में जाकर आप वो सारी चीज़े एक साथ देख सकते हो, जो कि मैंने खुद list कर रखी है So अभी फिलाल आगे भढ़ जाते हैं हमारे guitar lesson पे So without wasting any more time, let's get straight into the video So guys, coming to the song, अब यार देखो हमारी सबसे पहले चीज जो है के पो 2nd fret पे लग रहा है जो कि मैंने पहले बता दिया, because D major के scale में गान है, और हमारी इस गाने में लगी कुल 5 chords So 1st chord is C major, 2nd chord A minor, diagrams यह अलड़ी आपके लिए आई रहे हैं साथ-साथ 3rd F major, 4th G major, ठीक है, अब यह 4 chords हो चुछी की, यह जो है ना, C, A minor, F, G एक बहुती जादा common pattern है जो कि guitar में use होता है, ना जाने कितने गानों के लिए यह pattern जो है, चलता आ रहा है मैंने काफी बार guitar lessons भी ऐसे डाले हैं और जहां तक हो सकेगा, इस pattern पे specially video बनाऊंगा जिसमें आपको सारे एक साथ वो गाने बताऊंगा, जो इस pattern को follow करते हैं और जो हमारी 5th chord है, फिलाल इस गाने में वो है D minor D minor का use बस एक दो notes पर है, हमारे बाकी पूरा का पूरा गाना हमारा C, A minor, F और G इन चार chords को use करता है So guys, coming to the strumming part, अब strumming इसमें ते को थोड़ी सी multiple हमारी चल जाएगी अब जैसे हमारा starting में single down strums में चल जाएगा ठीक है, starting तो हमारी यह से चल जाएगी अब हमारा जो गाने में थोड़ा सा change आता है, वो आता है ठीक है, अब इसमें देखो, दोस्ट रमींग है यहाँ तो चल आलो down up, down up, check down, down up, down up, check down कैसे? हो लाखो में ले, कोई भी न तुम सामें ला तो मैं हापे क्या यह उर्ज़ कर रहा हूँ down up, down up, check down, down up, down up, check down, down up, down up, check down, down up, down up, check down दो स्ट्रमींग है, यहाँ तो हमारी down up, down up, check down वाली यहाँ फिर हमारी जो दूसी रहेगी, वो रहेगी मेर यारा, मेर यारा, मान जाना, मेर यारा तो इसमें मैं गया रहा हूँ down, down up, check down, down, down up, check down मेर यारा, मेर यारा, मान जाना, मेर यारा कुल में लाकर अगर घूम फिर के देखें तो दोनों स्ट्रमींग सेम हैं बस जो दूसरी वाली है, वो हलका सा उसका slow वर्जिन है तो इसलों इसको थोड़ा सा में तोड़ कर प्ले गरना है और कुछ नहीं, लेकिन जाद अच्छी वही लगी down, down, up, check, down वाली जाद अच्छी लगी because इस गाने में भी जो तबला यूज हुआ है यहाँ पर इस बीट पर वो थोड़ा स्ट्रमींग से मैच करता है ठीक है, सो कोशिश करना कि दूसरी वाली इस्ट्रमिंग को यूज कर पाओ अब हमारी जो यह शुरूबात आ रहती है, गाने की सो गाना हमारी यह शुरू होता है इसी पैटन से C, A minor, F और G जो मैं आपको बताया सो यह कैसे है, एक बार इसको lyrics के साथ देख लेते है तुम से दिल जब से मिला है ठीक है तो इसमें तुम से दिल पर C major जब से मिला है पर A minor कुछ तो वजा है F major एश्क हुआ है G major C, A minor, F और G हमारी यह चारो chords यूज होगी कैसे तुम से दिल जब से मिला है कोई तो वजा है एश्क हुआ है ठीक है अब यह पूरा रिपीट हो जाएगा कैसे पूरा गाकर दिखाता हूँ इतनी सी बात समझ ले सारे जहां में तुम से हुआ है ठीक है एक दम उसी pattern पर हमारा C A minor F G फिर से हूज होगा बीच बीच में आदेगो थोड़ा सा लिरिक्स को देखना पड़ रहा विकॉज नया गान है और आज ही मैंने सारे कमेंट्स रीड करे थे मेरे यारा के बारे में आज क्या जी सोचा कि शूट कर दूँ इसको इसके बाद हमारे काने का में chorus part आजाएगा जो की बार-बार आगे भी repeat होना है तो यह आएगा D minor C F C G ठीक है अब इसको use कैसे करना है हो लाखो मेले D minor कोई भी ना तुम सामेला C major हो मेरा ये दिल F major तेरी और बढ़ता गया ना रुका यह पूरा रहेगा हमारा ठीक है D minor C F C G ठीक है इसको हमें पूरा use करना है और strumming हमारी शुरू हो जाना है जैसी लाखो मेले वाला part आएगा अब इसको मैं पूरा गाकर दिखाता हूँ G जहां पर मारी end होईगी ना यहां पर transition डल सकती है बहुत अच्छी थोड़ी slide है थोड़ी सी clear slide देनी पड़ेगी उसके बाद F C एक वाला मेरे यारा F पर दूसरे वाला C पर repeat F major C major again अब यह जो पूरा है इसको एक साथ गाकर दिखाता हूँ हो लाखो मेले कोई भी न तुम सा मेला हो मेरा यह दुल तेरी और बढ़ता गया ना रुका मेरे यारा मेरे यारा मान जाना मेरे यारा तो इसमें मेरे यारा मेरे यारा दूसरे वाला मेरे यारा अब इसमें G और F के बीच में क्या transition रही मेरे यारा मैने एकदम से G को लेके बस slide का sound देना है मेरे यारा यह चीज रखी मेरे यारा यह चीज करनी है ठीक है मेरे वाला जो वड़े पूरा front slide, back slide यारा मेरे यारा अभी अगर ना होए तो इस पर जादा माता बच्ची मत करना next आगे बढ़ जाना simple रख लेना but खराब मत करना transitions मैं हर बार बताता हूँ कि करो तो बहुत साफ करो तो अच्छी लगेगी वनना बहुत बेकार लगेगी ऐसा लगया कि तुमने कुछ miss out कर दिया guitar play करने में so अगर हाथ बैट रहा हो तो ही करना वनना मत करना अब हमारा जो आ जाता है आगे का पाट आ जाता है which is जो मरला थोड़ा सा music चलेगा हमारा C A minor F G का ही music चलेगा इसके बाद आएगा stanza पाट तो उस पर नजर डाल लेते हैं so guys coming to the stanza part अब stanza में एक pattern लग रहे है which is C A minor C A minor D minor F G अब इन chords को में दो बार यूज करना और हमारा stanza पूरा हो जाएगा because उसके बाद हमारा वही आ जाएगा ठीक है so in short पूरा ही हो जाएगा so हमारा जो पूरा stanza रहा C A minor C A minor D minor F और G इन chords को यूज कर रहा है लेकिन इसमें फरक क्या है देखो हमारी strumming वही चलेगी अब चक डाउन वही वाली जो हमारी strumming चल रही दी लेकिन इसको थोड़ा सा soft कर लेना हम है soft क्या बहुत जादा hard नहीं करना जैसे हमारा पहले आरा था न मेरे आरा पे वह वाला काम नहीं करना हमें इसको अब soft करना है रहता है एक बार लिरिक से साथ देखते हैं हम्- तेरी मेरी बाते होती रहे सी और माइनर, repeat पूरा ची मेरी मैनर दो बार उस हो गया कैसे देज़ा मेरी बाते होती रहे आसी मेरी माइनर होती रहे तू जो मेरे पास रहे यह कैसे रहा तुझो मेरे दी माइनर पास रहे एफ मेजर जादू सायू चलता रहे जी मेजर अब जो हैगा फीमेल पास मा रहेगा लेकिन कॉट सेम रहेंगी और तरीका भी सेम रहेगा गाने का लिरिक सेमारी हो जाएगी खोना है से तो खो जाने दो दूर से तो होगा नहीं थोड़ा तो करीबाने दो लाखो मेले बाकी सारा पार्टियार हमारा एकदम सेम रहा wanna male और female का बस फ़रक है लेकिन chrom अब चो एकदम सेम रही CA dmfg lyrics का फरक ओर गाने का तरीका वगयरा सब सेम रहा ठीक है सो गयज हमारा गाना जो है आगे मेज का यहीं चलेगा लाखों मिले कोई भी न तुम सामेला तेरी और बढ़ता चलागा है या मेरे यार ठीक है यही सारा है गामारा जो हमने पहले सीखा वही सारा पार्ट वापस फिर से रिपीट हो जाएगा गाना अगर देखो तो कुल मिला के इतना ही था इससे जाद हमारे इस गाने में कुछ भी नहीं है सीखने को यह वापस सारी लाइन्स रिपीट होती है और गाना हमारे अंड अप हो जाता है आज का हमारा जो गिटार लेसन था मेरे यारा फ्रॉम्दा मूवी सूरे वंशी संग भारी जीत सिंग हमारा गाना इतना ही था और अगर ये वीडियो पसंद आई और ये गाना तुम्हें समझ आया तो प्लीज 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 दू लाइक शेर और सब्सक्राइब और हाँ इस गाने की नाएक वीडियो अगर तुम कहीं भी अपने सोशल मीडिया पोस्ट करते हो ये मेरा इंस्टाग्राम है नीचे भी लिखा आ गया होगा तो यहाँ पर मैं को टाइग जरूर कर रहा हो अगर मतलब तुमने टाइग करा सही टाइम पर समय इसको प्लीज पक्का कह रहा हूँ मैं इसको रिपोस जरूर करूँगा या फिर अपनी स्टोरी में शरूर करूँगा तो प्लीज दू इत ताकि मेरे को ही मेरे बता लगता रहे कि मेरे गिटार लेसीन्स आपको कितना मतलब प्रोग्रेस दिखा रहे है नहीं दिखा रहे है तो एक feedback हो जाता है, okay? So that's all for the video today guys, मिलता हम आप लोगों से बहुत जल्द अपनी next video में, तिल दिन, bye, bye.